हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। एक वीडियो आ चुकी है जहां पर हमने अन्नपूर्णा फाइनेंस से रिलेटेड बातें करी है और अभी हम बातें करने वाले हैं बीकाजी से रिलेटेड। बीकाजी का शेयर अभी आता हुआ दिखाई दिया था, ओके, और काफ़ी लोग यहाँ पर निराश हुए होंगे कि किस तरीके से हमने यहाँ पर ये शेयर का अलॉटमेंट तो हो गया, बट बीकाजी की अगर हम बात करें, ओके, तो बीकाजी IPO में होता क्या नजर आया है उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें कर लेंगे और देखेंगे कि एग्जैक्टली क्या करना चाहिए। चार्ट पे यहाँ पर क्या नजर आ रहा है, ज़्यादा चार्ट नहीं है, तीन दिन का ही चार्ट है, बट तीन दिन का चार्ट भी क्या इंडिकेट कर रहा है तो उससे रिलेटेड मैं यहाँ पर थोड़ी सी बातें अपनी रखनी चाहूँगा। तो सबसे पहले बीकाजी की बात करें तो कंपनी का जो IPO आता हुआ नजर आया, उस IPO का प्राइस आप देख सकते हैं तीन सौ रुपये के ऊपर यहाँ पर आपको मिलता हुआ नजर आया था और आज ये शेयर अच्छा खासा रिटर्न दिया था, अच्छा खासा इन द सेंस लगभग दस परसेंट का रिटर्न देके यहाँ पर आप देखोगे तो आज दोबारा तीन सौ रुपये के आसपास तीन सौ तीन का इसने लो लगाया और लो लगाने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा भागता हुआ नजर आया। क्या बाई कर लेना चाहिए, ओके, क्या ऊपर जाएगा, क्या यहाँ से नीचे आएगा? काफी सारे लोग अभी यहाँ पर नो लॉस नो प्रॉफिट पे वेट कर रहे होंगे कि चलो IPO है, नया IPO है तो हमें कुछ करना चाहिए। तो उससे रिलेटेड हम एक बार क्या करेंगे, बात करेंगे। बिजनेस मॉडल की बात कर लेते हैं। तो अगर हम बीकाजी की बात करें तो अलग-अलग तरीके की यहाँ पर नमकीन आती हुई दिखाई देती है। अमिताभ बच्चन साहब यहाँ पर इनके ब्रांड एम्बेसडर है, ओके, ये फ्री डिलीवरी भी करते हुए नजर आ रहे हैं। इनकी कॉम्बो पैक्स यहाँ पर आते हुए दिखाई देते हैं हर तरीके में, जब दिवाली वगैरह आती है फंक्शंस, तब इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर यूज होते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी peanuts, nutty combo, funky roasted, तो अलग-अलग तरीके, एज वेल एज ये डेजर्ट भी सेल आउट करते हुए दिखाई देते हैं, हलवा, सोन पापड़ी, एज वेल एज यहाँ पर गुलाब जामुन, ये सब चीज़। तो और यहाँ पर इनकी जो सबसे अच्छी फेमस है वो है भुजिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग तरीके की यहाँ पर भुजिया यहाँ पर देते हुए नजर आते हैं। तो यहाँ पर फेवरेट है, ऑब्वियस सी बात है, लोग इनके प्रोडक्ट्स यूज भी करते हैं। तो इनके अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इनका एक बार रिजल्ट देख लीजिए कि कंपनी किस तरीके से यहाँ पर परफॉर्मेंस करती हुई नजर आती है। तो आप यहाँ पर देखेंगे इनके रिजल्ट से रिलेटेड तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि इनकी जो टोटल एसेट है, ओके, वो ठीक ठाक है यहाँ पर, ओके। और यहाँ पर आप इनके प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे तो वो भी यहाँ पर अच्छे खासे आते हुए दिखाई दिए हैं, बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस के कंपैरिजन में, ओके। बट यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे वो भी यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो हो क्या रहा है, यहाँ पर जितने भी शेयर आते हुए नजर आ रहे हैं वो शेयर IPO आते हुए नजर आ रहे हैं तो वो आपको फंसा के ऊपर के लेवल पे दिला देते हैं। दिलाने के बाद वो शेयर यहाँ पर क्या होता है, गिरता हुआ नजर आता है। तो ऐसे में यहाँ पर अगर आपको जब भी IPO में आप पैसा लगा रहे हैं, ये मेरी राय है, ओके, अगर जब भी पैसा लगा रहे हैं लिस्टिंग गेन हो रहा है तो भी निकल जाइए, नहीं भी हो रहा तो भी निकल जाइए, नो लॉस नो प्रॉफिट पे चुपचाप निकल जाइए। वेट करिए, वेट करने के बाद यही IPO आपको एक टाइम पे अच्छा नजर आएगा और उस टाइम आप अगर बाई करेंगे तो आपको जो रिजल्ट है, जो आप जिस मकसद से आपने ये शेयर लिया है कि आपको डबल के रिटर्न मिल जाए, वो रिटर्न फिर आपको यहाँ पर मिलते हुए नजर आएंगे। तो Bikaji Foods इंटरनेशनल की अगर हम बात करें तो जैसे कि मैं बता चुका हूँ, भुजिया, नमकीन, ओके, पैकेज स्वीट्स, पापड़, वेस्टर्न स्नैक्स, ये यहाँ पर फ्रोजन फूड्स और ये सब कुछ ये दे, देते हुए नजर आते हैं, ये सारे प्रोडक्ट्स बनाते हुए नजर आते हैं। और ये लीडिंग एफएमसीजी कंपनी है इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, इस चीज को हमें यहाँ पर भूलना नहीं है। हल्दीराम और फिर बीकाजी, ओके, हल्दीराम का तो IPO नहीं है बट इसका है, तो यहाँ पर इसकी तरफ हमें क्या करना है, ध्यान देना है। बट यहाँ पर पीई भी देखिए कंपनी का, पीई हमें पीई के बेस पे वैसे तो शेयर लेना नहीं चाहिए, बट पीई देखना क्यों जरूरी है? पीई देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो शेयर आया है काफी महंगे पीई पे आया है। शेयर का प्राइस तीन सौ अठारह रुपये है, स्टिल यहाँ पर एक सौ चार रुपये, एक सौ चार का पीई आ रहा है, इंडस्ट्री का भी फिफ्टी टू का है। तो ये चीजें आपको क्या है, समझने वाली चीजें यहाँ पर होनी चाहिए। आपने IPO ले लिया, IPO लेने के बाद यहाँ पर आपको लॉस होता हुआ नजर आया, फिर आपका किस चीज का IPO लिया है, फिर यहाँ पर आपको लॉस ही होता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे इनका consolidate number year on year basis पे ओके बढ़ता हुआ नजर आएगा, नो डाउट, बट इस तरीके की बढ़ोतरी नहीं है। एज वेल इसके मार्जिन है, वो मार्जिन पे यहाँ पर डेंट आ रहा है। और जैसे कि मैं हमेशा बताता आ रहा हूँ कि जब भी मार्जिन पे इफेक्ट आएगा तब तक कंपनी में यहाँ पर शेयर में उतनी यहाँ पर जंप नहीं दिखाई देगी। और ईपीएस भी देखिए, ईपीएस भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे घटता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर कुछ और चीजें देखें तो ईयरली बेसिस पे आपको यहाँ पर ये चीजें अच्छी नजर आती होंगी कि अच्छा यहाँ पर नजर आ रहा है, but still year on year basis पे थोड़ा सा कम है। बट लगातार आप देखेंगे सेल्स तो बढ़ रही है, बस खर्चे भी साथ साथ कंपनी के यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। जब तक कंपनी कंसिस्टेंट बेसिस पे अच्छा प्रॉफिट ना दे, ओके, उसके बेसिस के हिसाब से यहाँ पर शेयर को खरीदना चाहिए। अगर अच्छा दे रहा है तो यहाँ पर शेयर में तेजी होती है, अच्छा रिटर्न नहीं मिलता, अच्छे रिजल्ट नहीं आते तो शेयर में यहाँ पर गिरावट हो जाती है। ये चीजें आपको यहाँ पर समझनी होगी। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी का अच्छे खासे रिजर्व्स हैं, बोरोइंग भी साथ में है, वर्किंग प्रोग्रेस में भी पैसे हैं, इन्वेस्टमेंट कैश सब चीज यहाँ पर कंपनी के पास यहाँ पर नजर आती है। बट आपको क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। ओके, वेट करेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। और आपको ये चीजें नहीं देखनी कि अभी कौन खरीदना है। यहाँ पर आप देखेंगे buy Goldman Sachs India equity portfolio ने लगभग सत्रह लाख पैंतालीस हजार तीन सौ चौवन शेयर लिए तीन सौ चौबीस के हिसाब से, ये ले सकते हैं। बट अभी आप मत लीजिए। क्यों मत लीजिए?
क्योंकि अगर मैं अपने हिसाब से बात करूं तो यहाँ पर जिस तरीके का जो चार्ट पैटर्न बन रहा है, ये चार्ट पैटर्न थोड़ा सा खतरनाक चार्ट पैटर्न है। ज़्यादा ज़्यादा चार्ट है नहीं, बट स्टिल इसके बेसिस पे भी अगर मैं बात करूं तो जब तक इस पर्टिकुलर लेवल से 334 के लेवल से ये निकले ना, तब तक आपको खरीदनी नहीं है। और अगर निकल भी जाता है तो हो सकता है फॉल्स ब्रेकआउट हो, आपको ऊपर के लेवल पे यहाँ पर फंसा के चीज़ें यहाँ पर नीचे की तरफ आएगी। तो ये चीज़ें नीचे आनी है। ओके, एक बार कंपनी के रिजल्ट आने दीजिए, रिजल्ट को यहाँ पर एनालाइज कर लीजिए, देख लीजिए कि एग्जैक्टली कंपनी क्या कर रही है। कंपनी अगर यहाँ पर परफॉर्मेंस करना शुरू कर देगी, उस केसेस में आप यहाँ पर शेयर को लेंगे तो याद रखिए अच्छे रिटर्न बनते हुए नजर आएंगे। बट आप जल्दबाजी में कुछ भी अपने पोर्टफोलियो में भर लेंगे तो याद रखिए आप रिटर्न तो शायद कभी कमा ले, कभी ज़्यादा कमा ले, कभी ना कमाए, but over a period of time जब हम बात करते हैं कंपाउंडिंग की, तो वो कंपाउंडिंग होती हुई नजर नहीं आएगी और आपको जो पैसे यहाँ पर बनने चाहिए तो वो पैसे यहाँ पर आपके नहीं बनते हुए नजर आएंगे। तो मेरी तरफ से अभी ना तो इसमें बाइंग की आपको राय है, ओके, और यहाँ पर 300 का आपका बाइंग प्राइस है, ओके, जब तक यहाँ पर 334 से ऊपर ना निकले विद अगर आपने टेक्निकल सीखे होंगे तो उस बेसिस पे यहाँ पर आप यहाँ पर ले सकते हैं। अदरवाइज जब भी आप अगर यहाँ पर ले रहे हैं तो स्टॉप लॉस के बिना मत लीजिए। याद रखिए तीन सौ रुपये के अगर ये नीचे आया, ये शेयर बहुत बुरी तरह पिटेगा और ये पिट के डेढ़ सौ, दो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये पे कब आ जाएगा छः महीने के अंदर अंदर आपको पता भी नहीं चलेगी। तो यही सभी शेयर के साथ होता हुआ नजर आता है। आप ऊपर के लेवल पे यहाँ पर फंस जाते हैं, नीचे के लेवल का फिर एंजॉय नहीं कर पाते। AVERAGE भी करेंगे तो कितना AVERAGE कर लेंगे, तो ये भी आपको सोचने वाली बात रहेगी। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट जो चीज़ें समझता है, जो चीज़ें लेता है, उसे यहाँ पर चीज़ें समझ में आती है। तो इसलिए आपको यहाँ पर कोर्स बनाया गया है, यहाँ पर टेक्निकल रिसर्च और फंडामेंटल तीनों के बेसिस पे यहाँ पर आपको one to one classes double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट कर लीजिए, चीज़ें देख लीजिए, सीख लीजिए। थ्री मंथ्स का यहाँ पर प्रैक्टिकल लर्निंग में आपकी हेल्प करूंगा। ओके, चीज़ें यहाँ पर ऐसे समझ में आएगी कि जब भी आप यहाँ पर शेयर में एंट्री लेंगे, जैसे हमने अभी ली थी, हमने ओके हमने यहाँ पर एंट्री ली और एंट्री लेने के बाद अच्छा खासा हमें क्या होता हुआ नजर आया, यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। आज यहाँ पर इस वाले प्राइस पे हमने चुपचाप यहाँ पर बेच भी दिया। ओके, चीजें कूल ऑफ होगी। एस एल ए दिलाया था, डेल्टा, आ, बहुत सारे आपको डीलिंग यहाँ पर दिलाता हुआ नजर आए थे, अतुल लिमिटेड। तो आपको समझदारी से धीरे धीरे शांति के साथ यहाँ पर बाइंग करनी है, जल्दबाजी में बाइंग नहीं करनी, इस चीज को याद रखिएगा। तो इन नंबर पे कांटेक्ट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट, ताकि चीजें मिलती रहे, समझ में आती रहे और जितनी चीजें समझ में आएगी तो याद रखिए अच्छे पैसे यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे। तो फंसने की जरूरत नहीं है कि आपने IPO मिल गया तो आप खुश हो गए। IPO मिलने का मतलब है आपको जब तक पैसा नहीं बन रहा तब तक IPO का भी मतलब नहीं। So thank you so much, God bless.